नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग railway group d परीक्षा के previous year question को देखने वाले हैं जो कि 2018 में पूछे गए थे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, वर्तमान समय में भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? वर्तमान समय में भारत में कुल कितने हाई कोर्ट हैं? तो 25। वर्तमान समय में कुल 25 हाई कोर्ट है इंडिया में। और 25वां हाई कोर्ट कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय, इसकी स्थापना 1 जनवरी 2019 को किया गया था और यह भारत का 25वां उच्च न्यायालय है। हाफमैन कप किस खेल से संबंधित है? तो हाफमैन कप का संबंध टेनिस से है। टेनिस से रिलेटेड है हाफमैन कप। फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण अकबर ने कराया था। अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी का निर्माण कराया था। जहांगीर के दरबार में पक्षियों के चित्र बनाने वाला महान चित्रकार कौन था? तो मंसूर। मंसूर जहांगीर के दरबार में पक्षियों का महान चित्रकार था। और दोस्तों याद रखिएगा, जहांगीर के शासनकाल को चित्रकला का स्वर्णयुग कहा जाता है। चित्रकला को स्वर्णयुग जहांगीर के शासनकाल को कहा जाता है। टीबी रोग की रोकथाम के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? तो बीसीजी। बीसीजी का टीका टीबी रोग के रोकथाम के लिए लगाया जाता है। और टीबी से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? फेफड़ा। फेफड़ा टीबी टीबी रोग से प्रभावित होता है। प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो प्लासी के युद्ध के समय में बंगाल का नवाब था सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब था। और यह प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा गया था। और इसमें अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव ने इसमें अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था और सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब था। दोस्तों मैं जितने भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ आप उन सबको चाहे तो नोट कर सकते हैं। फिर आगे इसमें क्वेश्चन है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हाथी के लिए प्रसिद्ध है। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान केरल में स्थित है और यह हाथी के लिए प्रसिद्ध है और केरल राज्य का यह राजकीय पशु भी है। गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो गरसोप्पा जलप्रपात कर्नाटक राज्य में स्थित है। और किस नदी पे है? तो शरावती नदी पे। शरावती नदी पे जोग या गुरसप्पा इसी को बोला जाता है। यह शरावती नदी पर कर्नाटक में स्थित है। इसका नया नाम हो गया है अब महात्मा गांधी जलप्रपात। गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम अब महात्मा गांधी जलप्रपात कर दिया गया है। मनुष्य का शरीर में इंसुलिन का स्राव कहाँ से होता है? तो मनुष्य के शरीर में इंसुलिन का स्राव अग्नाशय से होता है।
गुजरात की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? तो गुजरात की जीवन रेखा नर्मदा नदी को कहा जाता है। नर्मदा नदी को गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है। और नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो यह अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है और फिर मध्य प्रदेश और गुजरात होते हुए खंबात की खाड़ी में जाकर के मिल जाती है। निम्न में से कौन एक कार्यरत व्यक्ति संसद के सदस्य नहीं होते हुए भी संसद की कार्रवाई में भाग ले, ले सकता है? तो संसद का सदस्य नहीं होते हुए भी संसद की किसी भी कार्रवाई में भाग ले सकता है, वह महान्यायवादी है। महान्यायवादी संसद का सदस्य नहीं होते हुए भी किसी भी कार्रवाई में भाग ले सकता है। इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति इसकी नियुक्ति करता है। महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है इसमें, मानव शरीर का ब्लड बैंक किसे कहा जाता है? तो मानव शरीर का ब्लड बैंक प्लीहा को कहा जाता है। भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? तो ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र भारत की सबसे चौड़ी नदी है। दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी को और भी कई नाम से जाना जाता है। इसको तिब्बत में सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। फिर यह अरुणाचल प्रदेश में इसी नदी को दिहांग नदी कहा जाता है। और यह जब नदी भारत के असम में प्रवेश करती है तो असम में इसका नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र। और सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गंगा, ये आपको मालूम होगा। इसकी कुल लंबाई 2525 किलोमीटर है। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? यह तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। एक मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग यानी कि ए फ्लेमिंग के द्वारा पेनिसिलिन की खोज किया गया था। बात करें इन तीन ऑप्शंस की तो बी पास्कल ने खोज किया था कैलकुलेटर की, विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण के बारे में बताया था और माइकल फैराडे ने डायनेमो का आविष्कार किया था। चारों याद रखिएगा दोस्तों, चारों पूछा जाता है। पोलियो रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? पोलियो रोग से शरीर का तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है पोलियो रोग से। हैजा रोग किसके कारण होता है? तो हैजा रोग जीवाणु के कारण होता है, या दूषित पानी पीने या फिर दूषित पानी दूषित पानी के संपर्क में रहने से हैजा रोग होता है और यह जीवाणु जीवाणु के कारण होता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष श्री जे बी कृपलानी थे। आज का लास्ट क्वेश्चन है हम लोग का, चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? तो चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी लेटराइट मिट्टी होती है। लेटराइट मिट्टी चाय की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है। तो दोस्तों आज का वीडियो आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर आपको यह पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन से Telegram channel में जुड़ सकते हैं, वहाँ पे आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा। धन्यवाद।